एक सोनार की मृत्यू के बाद उसका पूरा खांदान मुसीबत में पढ़ गया और उसके पूरे परिवार को भोजन के भी लाले पढ़ गए एक दिन मृत सोनार की पत्नी ने अपने बेटे को नीलम का एक हार दे कर कहा बेटा इसे अपने चाचा की दुकान पर ले जाओ और कहना ये बेच कर कुछ पैसे दे दे बेटा वो हार लेकर चाचा के पास गया चाचा ने हार को अच्छी तरह देख और परक कर कहा बेटा मां से कहना कि मार्केट में अभी बहुत मंदा है थोड़ा रुक के बेचने बोलना अच्छे दाम मिलेंगे फिर उसे थोड़े से रुपए दे कर कहा तुम कल से मेरी दुकान पर आकर बैठना अगले दिन से वो लड़का रोज दुकान पर जाने लगा कुछी दिनों में वो बड़ा माहिर बन गाया एक दिन उसके चाचा ने कहा बेटा अपनी मां से वो हार लेकर आना और और कहना अब मार्केट में बहुत तेजी है उसके अच्छे दाम मिल जाएंगे दूसरे दिन मां से हार लेकर जब लड़के ने उसे परखा तो पाया कि वो नकली है फिर उसने हार को घर पर ही छोड़ दिया और दुकान लोट आया चाचा ने पूछा हार क्यों नहीं लाए उसने कहा वो तो नकली था तब चाचा ने कहा जब तुम पहली बार उस हार को लेकर आये थे तो उस वक्त मैंने उसे नकली बता दिया होता तो तुम यही सोचते कि आज हम पर बुरा वक्त आया तो चाचा हमारी चीज को भी जाली बताने लगे आज जब तुमें खुद ग्यान हो गया तो पता चला हार नकली है निशकर्श सच तो यह है कि ग्यान के बगैर इस दुनिया में ऐसे ही गलत फहमी का शिकार होकर पारिवारिक और बेहत करीबी रिष्टे बिगड़ जाते हैं